ये देखिए हमारा जीव भार पिरामिड है, एक सीधा है एक उल्टा है, एक जंगल का है और एक वाटर का है, एक्वेटिक है। जो जंगल वाला जैव भार पिरामिड है वहाँ वृक्ष है, उसका बहुत ज़्यादा वज़न है, है ना, वज़न के हिसाब से ये तो सीधा ही बनेगा ये पिरामिड। उस पर चिड़िया डिपेंड है, फिर उस पर परजीवी, तो वज़न कम होता जा रहा है तो ये सीधा बनेगा। अब आप देखिए ये एक्वेटिक वाला, ये उल्टा क्यों बनेगा? क्योंकि पादप प्लवक में वज़न कम होता है तो उल्टा हो जाएगा ना, ये कम वज़न है नीचे इसलिए उल्टा। प्रोड्यूसर तो नंबर वन पे ही आएगा तो उल्टा ही बनाना पड़ेगा हमें। उस पर एनिमल जो फ्लोट करते हैं, लाइक प्रोटोजोअन्स हैं और जो भी फ्लोटिंग एनिमल्स जिन्हें प्लैंकटॉन कहते हैं, तो जंतु प्लवक यानी एनिमल प्लैंकटॉन। इससे नीचे जो आप देख रहे हैं वो क्या है, फाइटोप्लैंक्टन, ऊपर जो है जू प्लैंकटॉन, ठीक है, जंतु प्लवक। तो और फिर उन पर डिपेंड है छोटी मछलियाँ, देन बड़ी मछलियाँ, बिग फिशेस। तो जलाशय का जो जीव भार पिरामिड है वो उल्टा बनेगा, हमेशा एक्वेटिक पिरामिड उल्टा बनेगा। क्यों बनेगा, क्लियर हो गया है। ये असाइनमेंट का क्वेश्चन है कि क्यों आपका जैवभार का पिरामिड जलाशय वाला एक्वेटिक उल्टा बनता है और जंगल वाला सीधा बनता है। ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए। Now third था हमारा पिरामिड ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का पिरामिड। देखिए अब आप मुझे बताइए, ऊर्जा का पिरामिड सीधा दिख रहा है आपको, कोई ऊर्जा का पिरामिड उल्टा नहीं बनेगा। Always pyramid of energy is straight, सीधा है ये, सीधा ट्रायंगल, क्योंकि हमेशा जो एनर्जी है वो सबसे ज़्यादा किसके पास होगी? प्रोड्यूसर्स, उत्पादक के पास होगी। क्यों? क्योंकि सन एनर्जी को यूज़ किया उन्होंने और फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा उन्होंने अपना भोजन तैयार किया, क्योंकि उनमें हरित लवक उपस्थित है, क्लोरोफिल। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी वहीं हुई, उन्हीं के पास होगी। एटीपी जो है, रासायनिक ऊर्जा जो इनके पास आई, वो प्रकाशीय ऊर्जा को इन्होंने रासायनिक ऊर्जा में बदल दिया। सबसे ज़्यादा एटीपी यहाँ है, प्रोड्यूसर्स के पास, प्लांट्स के पास। अब इनको जो खाएंगे शाकाहारी जीव, तो हर स्टेप में, इस पिरामिड में देखो, हर स्टेप में हंड्रेड किलो कैलोरीज का लॉस होता लॉस होता जाता है कुछ किलो कैलोरीज का, क्योंकि उनका ब्रीदिंग वगैरह में वो कंज्यूम होती है, तो एक दूसरे से ट्रांसफ़र में भी उसका कुछ लॉस हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूसर के पास, उससे कम प्राइमरी कंज्यूमर के पास जो कि शाकाहारी हैं, हर्बीवोर्स हैं। उसके बाद सेकेंडरी कंज्यूमर जो है वो प्राइमरी कार्निवोर है, उसके पास थोड़ी और कम, और टर्शरी या टॉप जो कंज्यूमर है उसके पास सबसे कम। दिख रहा है आपको टेन थाउजेंड फिर थाउजेंड, फिर हंड्रेड, फिर टेन, यानी कितनी कम होती जा रही है एनर्जी। तो एनर्जी का जो पिरामिड है वो बिल्कुल सीधा बनेगा। ये थे आपके तीनों पिरामिड, इकोलॉजिकल पिरामिड। आज का हमारा इतना ही है, इसका आप रिवीजन करना और इसके ऊपर जो मैं आपको दे रही हूँ असाइनमेंट वो करना। मैं असाइनमेंट आपको व्हाट्सएप ग्रुप में पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा। हम्म। अब एनर्जी फ्लो आपने देख ही लिया फूड चेन में। अभी जो हमने इतना सारा इस पे बताया ना कि पिरामिड ऑफ एनर्जी के बारे में, कि सबसे पहले उत्पादक के पास सपोज सौ किलो कैलोरी है, एरो बना के आगे लिखें तो उपभोक्ता उसका जो अगला कंज्यूमर है उसके पास गई टेन किलो कैलोरीज, यानी नाइन्टी परसेंट भाग नष्ट होता है। हर बार हर ट्रॉफिक लेवल में जो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, हर पोष स्तर में जो ऊर्जा आगे जाती है, ट्रांसफ़र होती है, तो कितना लॉस होता है? नब्बे प्रतिशत। ये सेकंड क्वेश्चन आपका आप नोटिस कीजिए कि हर पोषक स्तर में ऊर्जा ट्रांसफ़र होते वक्त कितनी ऊर्जा नष्ट होती है? नब्बे प्रतिशत। ये जवाब देना पड़ेगा आपको, याद रखना पड़ेगा। फिर जो द्वितीयक उपभोक्ता है उसके पास गई, वापस नब्बे प्रतिशत नष्ट हुई तो सौ दस एक। फिर टर्शरी उपभोक्ता के पास गई, टर्शरी कंज्यूमर यानी तृतीयक उपभोक्ता, तो उसके पास वापस नब्बे प्रतिशत नष्ट होके गई तो सौ दस एक और ज़ीरो पॉइंट एक रह गई। ये था खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह, energy flow in food chain. क्या है? प्रोड्यूसर के पास हंड्रेड, अगली एरो बना के लिखते हैं कंज्यूमर यानी उपभोक्ता के पास टेन, फिर अगले उपभोक्ता के पास वन, फिर उससे अगले उपभोक्ता के पास ज़ीरो पॉइंट वन। सबके बीच में एरो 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 लगा दो, सीधी लाइन में इसको लिखो तो, और एरो के ऊपर लिखो नब्बे प्रतिशत नष्ट, नब्बे प्रतिशत नष्ट, नब्बे प्रतिशत नष्ट, नाइन्टी परसेंट लूज। ये है energy flow in food chain, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह। अब हम अगले जो हमारा लास्ट टॉपिक है इकोसिस्टम का, वो बताएंगे कि अलग-अलग इकोसिस्टम, जैसे कि मेराइन इकोसिस्टम यानी समुद्री, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम यानी स्थलीय। कुछ फोटो वगैरह हम आपको बता देंगे कि अलग डेजर्ट में चलने वाला यानी रेगिस्तान में, स्थलीय, टेरेस्ट्रियल, ये दो चार हम आपको समझा देंगे। ठीक है, इसको अच्छे से पढ़ना। ओके।